हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। न्यू ब्लॉग के साथ मैं रेडी हूँ। किचन में सबसे पहला काम मैंने किया है, दूध में से मलाई निकाली है। अब मैं हाथ में मलाई लग गई है, उसको हाथ क्लीन कर रही हूँ और मैं बनाने जा रही हूँ चाय और नाश्ता। सुबह सुबह का चाय नाश्ता बना रही हूँ। अभी मुझे भूख लगी हुई है और मतलब नाश्ते में मैं कुछ कुक नहीं कर रही हूँ आज, बस कुछ स्नैक्स वगैरह पड़े हैं वही खा पी के चाय पी लेंगे, क्योंकि बच्चे नाश्ता करके बाहर खेलने जा चुके हैं और मैं ही अकेली हूँ चाय पीने के लिए। मुझे आज काम करने में लेट हो गया है और इनका टिफ़िन तो बनता है, तो बच्चों के पास नाश्ता था तो उन्होंने उसी में से रोटी सब्ज़ी खा लिया है और चाय पी लिया है। पर मेरी भी ठंडी रोटी सब्ज़ी खाने का मेरा मन नहीं है, तो मैं अपने लिए कुछ नाश्ता लगा लेती हूँ, जैसे कि रसगुल्ले पड़े हैं, नमकीन है, चिप्स है। मुझे अंकल चिप्स खाना बहुत अच्छा लगता है, तो अभी वही है किचन में और घर में, तो मैंने ले लिया है अपने लिए चाय, रसगुल्ला, नमकीन। तो लीजिए आप लोग भी नाश्ता कर लीजिए और मैं भी नाश्ता कर लेती हूँ। मुझे भूख लगी हुई है क्योंकि सुबह जल्दी उठ के ना सारा काम करने के बाद भूख लग जाती है बहुत तेज़ से, और मुझे नाश्ता करते करते दस ग्यारह हर रोज़ बज जाता है। कितना भी कोशिश करती हूँ पर दस ग्यारह हो जाता है। जब तक काम ख़त्म नहीं होता तब तक मैं नाश्ता करती नहीं हूँ, और टोटल काम ख़त्म करके मैं नाश्ता करूँ तो दस ग्यारह बजे से पहले कभी हो, दस तो नॉर्मल सी बात है, और ग्यारह साढ़े ग्यारह बज जाते हैं, वो कोई कम बात नहीं है, ठीक है। तो मैंने अपने लिए गर्म पानी किया था क्योंकि आजकल बहुत ठंडा पानी है, ठंडा पानी पिया नहीं जा रहा। मैंने एक रसगुल्ला खाया, पानी पिया, उसके बाद चाय, नमकीन, चिप्स खा के पेट में चारा आ गया, मतलब थोड़ा गुजारा हो गया कि अब टाइम पास हो सकता है। तो अब किचन में चलते हैं और किचन में आके मैं कर रही हूँ, मलाई में से घी निकाल रही हूँ। मैं एक किलो दूध आता है तो मैं दूध से मलाई निकाल लेती हूँ, जो दूध बचता है उसका मैं मलाई निकाल लेती हूँ। तो दूध गर्म करके मैंने रख दिया था, मलाई निकल जाती है। तो इस मलाई को मैंने रख दिया है आँच पे और धीमे धीमे पकते पकते इसको इतना पकाएंगे कि अपने आप घी छोड़ देगा। तो थोड़ी देर में घी पकते पकते मलाई ने घी छोड़ दिया और मैं फ़ोन पे बात कर रही थी अपनी बहन से, और बात करते करते मैंने घी भी निकाल लिया, घी छान भी लिया, पर बात ख़त्म नहीं हुई। ये हमारे साथ अक्सर होता है, तो हम दो दो घंटे तक बात करते रहते हैं, लेकिन अभी थोड़ी दिक्कत हो जाती है। तो मैंने क्या किया, ब्लूटूथ लगा लिया, फ़ोन रख दिया और ब्लूटूथ लगा लिया। अब मैं ब्लूटूथ से बात कर रही हूँ, साथ के साथ काम भी कर रही हूँ। तो मैंने घी निकाल लिया, अब मैं बना रही हूँ बाजरे की रोटी। अभी मैं उससे फ़ोन पे बात कर रही हूँ, आपको लग रहा होगा कि मैं क्या कर रही हूँ, पर मैं अपनी बहन से बात कर रही हूँ और मेरे कान में ब्लूटूथ है। तो मैं बाजरे की रोटी इसलिए सेक रही हूँ क्योंकि मैं उसका बनाऊँगी चूरमा। ये जो घी से निकला चूरा बचा है ना, इसमें बहुत सारा घी है, क्योंकि मैंने घी को निचोड़ा नहीं है, जानबूझ के मैंने उसी में छोड़ दिया। मैं अक्सर ऐसा करती हूँ, जब मतलब घी निकालती हूँ ना तो इसमें घी रह जाता है बहुत सारा चूरे में, तो मैं इसमें रोटी चूर देती हूँ। आज तो मतलब सर्दियों का टाइम है तो मैंने क्या किया, इसमें बाजरे की रोटी चूर दी, वरना मैं कनक की रोटी भी मतलब गेहूं की रोटी भी चूर देती हूँ, बना लेती हूँ इसमें। और ये मैंने डेढ़ कटोरी डाला है शक्कर, ये गुड़ का शक्कर है, जो गुड़ से निकलता चूरा है ना वो है। और इसमें मैंने सौ ग्राम करीब घी और पचास ग्राम घी और डाला होगा, कुछ घी उसमें रह गया था सौ ग्राम, एक पचास ग्राम घी मैंने और डाला है। और पाँच छः बाजरे की रोटी बना ली थी और रोटी को अच्छे से चूर लिया है एकदम, जैसे मतलब हलवा होता है वैसा गीला गीला करके चूर लीजिएगा। और ये देखिए एकदम परफेक्ट हलवा हमारा, मतलब हलवा सॉरी ये <laughs> मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ बोलते बोलते। चूरमा रेडी है। तो अभी ये लंच का टाइम है और लंच में हम लोग आज चूरमा ही खा रहे हैं। रोटी सब्ज़ी सबने सुबह खाई थी और अभी मतलब सब लोग चूरमा खा रहे हैं। मैंने नहीं खाई है रोटी सब्ज़ी भी, मैं तो बस चूरमा लेके बैठी हूँ क्योंकि चाय खा पीने के बाद बस यही हुआ है। और ये लीजिए, आप लोग भी खा लीजिए। अब हम लोग भी इसको खा लेते हैं और उसके बाद थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि सुबह से लेके मेरी परेड शुरू होती है ना तो टाइम नहीं मिलता है। और ठंड इतनी ज़्यादा है, हमारे यहाँ बहुत ठंड पड़ रही है। तो चूरमा वूरमा खा चुके थे, बच्चों को करीब साढ़े तीन चार बजे थोड़ी थोड़ी भूख लगी हुई थी, तो वो मुझे भूख लगी है मम्मी कुछ बना दो, चूरमा खा के मज़ा नहीं आया। अब मतलब रोटी सब्ज़ी खाने में मर गया। रोटी सब्ज़ी सुबह नाश्ते में बनाई थी, तो मैंने कुछ फ्रूट्स काट दिए हैं इनके लिए भी और अपने लिए भी। मैंने भी थोड़ा सा एक सेब भी खाया है। और उसके बाद भाई हिम्मत करके उठी हूँ। ठंडा मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा है, उठने का मन नहीं कर रहा है, पर मैंने झाड़ू झूड़ू लगा लिया है। अब मैं फटाफट बर्तन धो लेती हूँ और उसके बाद हम शाम के चाय नाश्ते की तैयारी करते हैं, क्योंकि लंच में बच्चों ने चूरमा खाया है और बच्चों को लग गई है भूख, क्योंकि दोपहर में मैंने दोबारा खाना नहीं बनाया। ज़्यादातर मैं दोपहर में खाना अलग से बनाती हूँ, पर आज मैंने दोपहर में खाना नहीं बनाया है, बस चूरमा ही खाया है सब लोगों ने। तो मैं बना रही हूँ सैंडविच। सैंडविच के लिए मैंने आलू उबाल लिया है और आलू, लहसुन, प्याज, मिर्च, धनिया ये सब छिल काट के रख लिया है मैंने। और इसे हाथ जल रहा था, जल्दी जल्दी छिल रही थी मैं आलू। और अभी शाम के टाइम इनका फ़ोन आया है, मैं इनसे बात कर रही हूँ और <laughs> ये पूछ रहे हैं मतलब तुम आज बना क्या रही हो, तो मैं बता दी सैंडविच। तो कह रहे हमें भेज के अकेले अकेले सैंडविच बना खा रही हो, तो आप भी आ जाइए भाई, मना थोड़ी ना है किसी को। तो मैंने कढ़ाई में डाला है तेल, तेल गर्म होने के बाद डाला है जीरा, जीरा थोड़ा सा चटक गया तब मैंने इसमें लहसुन, प्याज, हरी मिर्च डाल दी है और उनका कलर चेंज होने पे मैंने मसाला डाला है। मसाले में नमक, हल्दी और लाल मिर्च और गरम मसाला, बस इतना ही डाला है। और इनको थोड़ा सा भूनने के बाद मैंने इसमें आलू डाल दिया है। आलू आप चाहे मैश करके डाल देते हैं, ये कोई दिक्कत नहीं है, मैंने बस ऐसे ही कलछी से काट दिया है। और जब ये अच्छे से भुन जाए ना, काफ़ी टाइम तक भूनिएगा, पाँच सात मिनट तक, ताकि आलू में बहुत अच्छा मसाला मिल जाए और एकदम आलू पूरा मैश हो जाए। इसे चलाते रहिए और घुमाते रहिए, इससे आलू अच्छे से सूखा सूखा आलू बनता है, एकदम खिला खिला अच्छा लगता है। तो आलू भुन के रेडी हो गए। आलू तब तक भुनिएगा जब तक आलू कढ़ाई ना छोड़ दे, बिल्कुल कढ़ाई में आलू चिपकना नहीं चाहिए। तो एक एक देख लीजिए, एकदम परफेक्ट मैंने भून के आलू निकाल लिए हैं। इसको रख देते हैं ठंडा होने के लिए और हम इधर कर लेते हैं ब्रेड की तैयारी। ये ब्रेड एक पैकेट था और तो हमने चाय के साथ खा लिया है, अभी थोड़े ब्रेड बचे हुए हैं तो मैं इसका सैंडविच बना लेती हूँ। मैंने थोड़ी थोड़ी लगाई है रेड वाली चटनी और उसके बाद थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर जो आलू का बैटर मैंने तैयार किया है। अब इन्होंने वीडियो कॉल कर लिया है और ये वीडियो कॉल में मुझसे बात कर रहे हैं और साथ के साथ मैं अपना काम भी कर रही हूँ। <laughs> दिन भर ये फ़ोन मेरा काम नहीं होने देता है, पूरा दिन ये फ़ोन मुझे चक्कर कटाता रहता है। ज़्यादातर टाइम मेरा फ़ोन में वेस्ट हो जाता है। और सॉरी, ये <laughs> फैमिली अगर देखेगी तो गुस्सा करेगी कि इसका टाइम वेस्ट होता है। I am sorry, बस मैं ऐसे ही निकल गया मेरे मुंह से, आप लोग बुरा मत मानिएगा।
तो <laughs> मतलब ज़्यादातर टाइम मेरा फ़ोन में निकल जाता है, अक्सर फ़ोन आता रहता है, कभी मम्मी का, कभी भाभी का, कभी बहनों का, कभी हस्बैंड, कम से कम दस बार तो हस्बैंड जी को फ़ोन करना रहता है। जब तक वो दिन में दस बार फ़ोन और चार बार वीडियो कॉल ना कर लेना, तब तक उनको तसल्ली नहीं रहती है। तो दिन भर टाइम मेरा इसमें बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है मेरा मेरा। तो अभी शाम के टाइम भी मैं इनसे वीडियो कॉल पे बात भी कर रही थी और नाश्ता भी बना रही थी। अब ये लीजिए नाश्ता हमारा सैंडविच और चाय रेडी है। आप सब लोग आ जाइए नाश्ता कर लीजिए। मैं, अनमोल, दीपक तीनों लोग हैं। दीपक उठ गया है कैमरा बंद करने के लिए, मैं नाश्ता करने बैठी थी तो। तो हम सब लोग नाश्ता करके रेडी हो गए हैं, शाम का नाश्ता हो गया है। अब रात के खाने की तैयारी कर लेते हैं। रात के खाने में बना रही हूँ मैं शाही मटर पुलाव और रोटी। ये मैं पूड़ी नहीं बना रही हूँ क्योंकि दो तीन दिन से मैंने बहुत ज़्यादा तेल पकौड़ों में, समोसों में और सब में बहुत सारा तेल खाया। अब और अभी हमने सैंडविच खाया है, सबका पेट भरा हुआ है, तो मैं शाही पनीर बना रही हूँ। तो एकदम सिंपल तरीके से, ज़्यादा ताम झाम नहीं, ज़्यादा मसाला नहीं, क्योंकि ज़्यादा तेल मसाला बहुत नुकसान करता है। बेशक सर्दी का टाइम है लेकिन फिर भी लिमिट से खाओ, मसाला सबको नुकसान करता है। वैसे पनीर मैंने देसी घी में तला है और इसी देसी घी को जैसे मैंने पनीर तल लिया, इसमें अदरक, लहसुन, प्याज, मिर्च सारी चीज़ डाल के थोड़ा सा इसी में भून लेंगे इसको भी। इससे एकदम क्रीमी टेस्ट आएगा, जैसे होटल्स में जाके हम खाते हैं एकदम ग्रेवी वाला पनीर, शाही पनीर, एकदम देख के ही मन करता है वाओ क्या टेस्टी है, वैसा वाला शाही पनीर बनेगा, एकदम मज़ा आ जाएगा आप लोगों को। हो सकता है मेरे कैमरे की क्वालिटी अच्छी नहीं हो तो आपको कलर ना दिखे, तो इग्नोर कर दीजिएगा। जैसे प्याज और लहसुन थोड़ा भुन जाएगा तब इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर डालने के बाद इसमें थोड़ा नमक डालेंगे और इसको ढक के छोड़ देंगे, एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। पाँच मिनट लगेगा, एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। इसको निकाल के ठंडा कर लेते हैं और उसके बाद हम इसको मिक्सर में चला लेंगे, क्योंकि ग्रेवी बनानी है हमको। ग्रेवी शाही पनीर में ग्रेवी ही सब कुछ होता है। तो हमने इसको ग्रेवी पीस के रेडी कर ली, तेल डाल दिया, गर्म हो गया, उसमें डाला है मैंने जीरा। जीरा का कलर चेंज होते ही जो ग्रेवी हमने पीस के रखी है ये ग्रेवी डाल देंगे। और इसको यहाँ आपको मेहनत करनी पड़ेगी, यहाँ आपको इसको बहुत अच्छे से भूनना है, इतना भूनना है कि ये आधे से भी कम एकदम मसाले वाले शेप में आ जाए और ये कढ़ाई तेल छोड़ दे। देखिए कितना एकदम ठीक हो गया है, तब तक आपको भूनना है, यहाँ आपको मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च, चौथाई चम्मच हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है। अगर आपको पसंद है तो डालिए धनिया पाउडर, वरना मत डालिएगा। इसमें ज़्यादा मसाला मत ऐड करिएगा, वैसे ही इसकी ग्रेवी इतनी अच्छी हो जाती है कि आपको ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके पास कस्तूरी लाल मिर्च हो तो थोड़ा सा डाल दीजिएगा, उससे कलर अच्छा आ जाएगा। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला है, नॉर्मल हरी मिर्च और लाल मिर्च ही डाली है। और इसको भून लिया। उसके बाद मैंने इसमें डाला है पानी, ये दो ग्लास पानी है करीब, हल्का छोटा वाला ग्लास से दो ग्लास ही पानी थी। और इसको डाल दिया है मैंने। जब पानी उबल गया है अच्छे से, मतलब ग्रेवी एकदम अच्छे से पक गई है, तब मैंने इसमें पनीर ऐड कर दिया है और इसको हम ढक के छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट तक ये अच्छे से पक जाएगा। और इधर मैं रख देती हूँ पुलाव।
पुलाव नहीं बना रही हूँ, मैं जीरा चावल बना रही हूँ पुलाव के लिए। फिर अभी मतलब इसमें मसाला और मसाला, हमारे घर में ना सब लोग मसाला बहुत कम खाते हैं। मैं, मेरे हस्बैंड, उनको भी अच्छा नहीं लगता ज़्यादा मसाला वगैरह, तो मैं भी मतलब थोड़ा कम ही बनाती हूँ। तो मतलब इसमें मैंने पुलाव को सिंपल बनाया है, जीरा चावल डाल के बना लिया, घी और जीरा डाल के तड़का दे दिया, थोड़ा सा नमक और चावल डाल के भून लिया, ऊपर से पानी डाल दिया, एकदम फर्स्ट क्लास खिले खिले चावल बन के रेडी हो गए थे हमारे। और इधर हम आटा लगा लेते हैं, तब तक इसको एकदम मीडियम आंच पे मैंने छोड़ दिया था। ये यहाँ पक गया है और मैंने आटा भी लगा लिया, थोड़ा ही आटा लगाना था क्योंकि चावल भी बनाया है तो बहुत कम ही ज़रूरत पड़ी है। और ये देखिए हमारी ग्रेवी वाली शाही पनीर बनके तैयार हो गई। और इसमें एक और क्रीमी टेस्ट लाने के लिए जो मैंने डाला है वो है मलाई। जो सुबह मैंने एक कटोरी मलाई निकाली थी ना दूध से, वो यही मलाई है। इसी मलाई को मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और मलाई ऐड करते ही इतना अच्छा इसमें कलर आ गया था, इतना टेस्टी लग रहा था कि मैं आपको बता नहीं सकती, बहुत टेस्टी बना था। और ये देखिए हमारा जीरा चावल भी बन गया। इधर मैं दूध गर्म कर लेती हूँ क्योंकि दूध से मलाई निकाल लेती हूँ तो दूध जो बचता है वो शाम को हम लोग पी लेते हैं। तो ये देखिए मैं इधर रोटियां बना लेती हूँ, इधर दूध गर्म कर लूँगी क्योंकि पनीर और जीरा चावल बन के रेडी हो चुका है। अब रोटी और दूध ये दो चीज़ करके उसके बाद मैं बच्चों के लिए खाना निकाल देती हूँ। तो मैं रोटियाँ बना रही थी और साथ के साथ मैंने बच्चों का खाना भी निकाल दिया है क्योंकि बच्चों को भूख लग गई थी। तो उन्होंने मतलब दिन भर बच्चे खेलते रहते हैं तो बच्चों को जल्दी भूख लग जाती है, तो मैं बच्चों को साथ के साथ खाना भी देती रही। वो लोग खा चुके हैं, अब मेरी बारी है, मैं भी अपना खाना निकाल लिया हूँ। जीरा दूध, जीरा चावल, दूध, शाही पनीर और रोटी। यकीन मानिए बहुत टेस्टी, बहुत भगवान कसम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। आप लोग इस तरीके से एक बार अपने शाही पनीर को बना के खाइएगा, अगर आपको मज़ा ना आ जाए ना तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और ये लीजिए आप लोग भी खा चुके हैं, अब मैं भी खा लेती हूँ डिनर, फिर मिलती हूँ आपसे।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। क्या हुआ, आप सोच रहे हैं मैं खाना खाते खाते मॉर्निंग पे कहाँ आ गई? तो कल रात क्या हुआ, खाना खाने के बाद मैं सो गई क्योंकि मैं थोड़ी सी ठीक नहीं लग रही थी, मतलब थोड़ी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी, इसलिए मैंने रात को कुछ नहीं किया, ना मैंने किचन साफ़ किया ना बर्तन। ऐसा मैं करती हूँ, 99% मैं किचन साफ़ करके बर्तन धो के ही सोती हूँ क्योंकि सुबह आते ही किचन के दर्शन करने पड़ते हैं, तो इसलिए मैं ये काम करती हूँ। पर कल मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी, मतलब काम तो करना पड़ेगा, डेली रूटीन है तो वो कर निभाना है आपको। तो मतलब काम तो मैं सारा कर रही थी लेकिन मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैंने शाम को कुछ नहीं किया, सब कुछ छोड़ दिया जैसे का तैसा। पनिशमेंट में सुबह पाँच बजे उठ के पहले पानी भरा, उसके बाद ढेर सारे बर्तन साफ किए, कपड़ा, झाड़ू, पोछा, नहाना सब कुछ कर चुकी हूँ। और अब मैं वीडियो का एंड करने जा रही हूँ, पर ये वीडियो आज आप लोगों को जा रही है, यानी नेक्स्ट मॉर्निंग पे जा रही है। तो नेक्स्ट मॉर्निंग आज है तेरह तारीख और आज है लोहड़ी। तो आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी लोहड़ी एंड एडवांस में हैप्पी मकर संक्रांति, क्योंकि कल कोई वीडियो नहीं जाएगी, क्योंकि आज डाल रही हूँ तो कल नहीं जाएगी कोई वीडियो, परसों जाएगी। तो मैं आज मतलब वीडियो शुरू करूँगी, पर ये आपको नेक्स्ट यानी परसों आपको ये वीडियो देखने को मिलेगी। इस वीडियो में मैं बहुत टेस्टी टेस्टी नाश्ता, आलू के पराठे और भी पता नहीं क्या क्या बनाऊंगी, पर वो आप सब कुछ नेक्स्ट ब्लॉग में देख लीजिएगा। तब तक आप सब लोग इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी और कमेंट किया। तो विश यू वेरी वेरी हैप्पी लोहड़ी and advance में हैप्पी न्यू ईयर। चलिए फिर मिलती हूँ एक और अच्छी से नई वीडियो ब्लॉग में। तब तक के लिए आप सब लोग इसको एंजॉय कीजिए। बाय, और उस वीडियो का वेट कीजिए।